क्या हाल है आप सभी के? I am sure आप सबकी CUET की तैयारी बहुत बढ़िया चल रही है। ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो दिल्ली यूनिवर्सिटी इस साल टारगेट कर रहे हैं। आपके लिए new list of documents release करी है दिल्ली यूनिवर्सिटी के एक ऑफिशियल नोटिस के अंदर। ये नोटिस का लिंक मैं कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा, उसको आप वेरीफाई कर सकते हो अपने एंड पे। उसके बारे में मैंने वीडियो भी बना रखी है। ये वीडियो पर्टिकुलरली उन स्टूडेंट्स के लिए जो कंफ्यूज हो रहे हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जमा करने हैं। आपको पता है दिल्ली यूनिवर्सिटी ने जो अपना नोटिस निकाला है, उस नोटिस के अकॉर्डिंग फिफ्टींथ ऑफ मे तक आपके पास ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट मैं आज लेके आया हूं प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में, डेट उन्होंने बता रखी है कि भाई किस डेट का फॉर्मेट या किस डेट का सर्टिफिकेट एप्लीकेबल होगा, उससे पहले का अगर सर्टिफिकेट है तो रिजेक्ट होने के क्या क्या चांसेस हैं, वो सारी बातें आज हम करेंगे। ये वीडियो अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर करना, क्योंकि हर एक स्टूडेंट को नीड है यार 15 मई से पहले पहले वो ये डॉक्यूमेंट्स जमा करके रख ले। दिल्ली यूनिवर्सिटी में अगर आप एडमिशन लेना चाह रहे हो, सिर्फ CUET देना इनफ नहीं है, CSAS पोर्टल के अंदर आपको सेपरेट रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। पिछली बार इसका रजिस्ट्रेशन फीस कुछ ढाई सौ रुपए, साढ़े तीन सौ रुपए, सौ रुपए, डेढ़ सौ रुपए हो सकती है, डिपेंड करता है आप कौन सी Reservation Category को बिलोंग करते हो। तो सबसे पहले अब हम स्टार्ट करने वाले हैं, इसमें हम क्या क्या कवर करेंगे। आप General Category, OBC, CW, EWS, SC, ST, OBC, NCL, जो जिस भी यार Reservation Category में आप अप्लाई करते हो ना, उन सबके डॉक्यूमेंट्स मैं बताऊंगा, उनका फॉर्मेट क्या होना चाहिए और कैसे आपको उनको रेडी करना है। अगर अभी तक आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट रेडी नहीं है, घबराओ मत, आप बिल्कुल सही टाइम पे वीडियो देख रहे हो, बट करना शुरू कर दो, स्टार्ट कर दो। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, कोई भी अगर General Category का है या इनफैक्ट किसी भी Reservation Category का है, General Category को अपना कुछ, General Category को अपना कुछ सेपरेट सर्टिफिकेट नहीं चाहिए होता। मतलब आप बोलो कि मैं तो General Category का स्टूडेंट हूं, तो क्या मुझे भी कोई अलग से सर्टिफिकेट लेके आना पड़ेगा गवर्नमेंट से कि मैं General Category का स्टूडेंट हूं? आपको कोई एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट नहीं चाहिए होता। ये सिर्फ मैं General Category की बात कर रहा हूं, बट जनरल, General Category को कुछ और चाहिए होता है। इनफैक्ट General Category और सभी कैटेगरीज को ये तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है, ये मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स है जो सबको चाहिए ही चाहिए। क्या है? सबसे पहले क्लास टेंथ की मार्कशीट आपको चाहिए अपनी, क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट। अब आपके पास क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट कुछ कुछ स्टूडेंट्स का आ गया, कुछ कुछ का आने वाला है। जब तक आप CSAS पोर्टल भरोगे, दिल्ली यूनिवर्सिटी का काउंसलिंग पोर्टल भरोगे, तब आपके पास क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट आपके पास आराम से आ जाएगी, पीडीएफ फॉर्मेट में, उसको अपने पास रख लेना। CUET की एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड, ये इंपॉर्टेंट है, आपको फिल करना होगा CSAS पोर्टल के अंदर। क्यों? जब आपका CUET का रिजल्ट आएगा तो ये जो CSAS पोर्टल है ये अपने आप आपकी CUET एप्लीकेशन आईडी के थ्रू रिजल्ट आपका पिक कर लेगा और मेरिट कैलकुलेट करने लग जाएगा for different different courses that you will be applying in University of Delhi. Fourth number पे आपके पास पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होनी चाहिए, जो आपने CUET के अंदर लगाई होगी, CUET के फॉर्म में भी लगाई होगी, यहां भी वही लगानी है। और एक डिजिटल सिग्नेचर, जो आपका सिग्नेचर की कॉपी, जो डिजिटल कॉपी होती है पीएनजी फॉर्मेट में आपके पास चल जाएगी।
ये पांच डॉक्यूमेंट्स ना ही सिर्फ General Category के अंदर, हर एक कैटेगरी, आप किसी भी Reservation Category को बिलोंग करते हो, आपके पास ये होने चाहिए। अब हम स्पेसिफिक कैटेगरीज के अंदर फिल करने जा रहे हैं, मतलब अब General Category वालों का काम यहाँ पे डन हो चुका है, General Category वाले ही वीडियो छोड़ के जा सकते हैं। अब हम बात करने वाले हैं उन कैटेगरीज की जो रिजर्वेशन के अंदर लाई करते हैं, OBC NCL, SC ST, EWS, PWBD, CW quota, उनको मैं अब एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। सबसे पहले हम स्टार्ट करने वाले हैं रिजर्वेशन इन DU के अंदर होता क्या क्या है, मतलब कौन कौन से Reservation कैटेगरीज एप्लीकेबल है वो पढ़ते हैं। आपके पास यहां पे देखो लिखा हुआ है एससी अवेलेबल होती है, एसटी कैटेगरी लगती है, मतलब आपका सेपरेट कोटा होता है DU के एडमिशंस के अंदर। OBC NCL क्रीमी लेयर नहीं होती, सिर्फ OBC नॉन क्रीमी लेयर होती है। EWS minority quota, minority UG में लगती है, पीजी में नहीं लगती है। माइनॉरिटी दो प्रकार की होती है, एक तो होती है क्रिश्चियन माइनॉरिटी, अगर आप क्रिश्चियन हो तो आपकी माइनॉरिटी लगती है, क्योंकि वहां पे सेंट स्टीफेंस, जीएसएन मैरी, कुछ कुछ क्रिश्चियन माइनॉरिटी के कॉलेजेस हैं जो आपको कोटा दे रहे होंगे, सेपरेट सीट्स आपके लिए वहां पे रिजर्व्ड हैं। और एक लगती है सिख माइनॉरिटी, जैसे Guru Gobind Singh college of commerce या एसजीएनडी खालसा, एसजीटीबी खालसा, तो सिख माइनॉरिटी और क्रिश्चियन माइनॉरिटी लगती है DU के अंदर। फिर पीडब्ल्यूबीडी जिसको फिजिकली डिसेबल्ड बोला जाता है, CW कोटा ये आर्म्ड फोर्सेस का कोटा है, मैं एक्सप्लेन करूंगा। कश्मीरी माइग्रेंट्स का कोटा UG में लगता है, पीजी में नहीं लगता। इन सबको अपने डॉक्यूमेंट्स 15 मई तक इंटैक्ट करने हैं, ये DU का ऑफिशियल नोटिफिकेशन बोलता है। क्या आगे बढ़ते हैं, Competent Issuing Authority, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है यार। इसका मतलब क्या होता है, हमेशा ना यहाँ पे एक चीज दे रखी होती है कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी रख लो, which must be signed by the competent issuing authority. तो ये Competent इशूइंग, यहां पे इन नहीं आना चाहिए, Competent Issuing Authority होती क्या है वो समझते हैं। आपके पास सबसे पहले एससी एसटी कैटेगरी के अंदर कास्ट और ट्राइब का सर्टिफिकेट उस कैंडिडेट के नाम पे होना चाहिए जिसके नाम पे रजिस्ट्रेशन और एडमिशन होने वाला है। मान लो मेरा नाम राहुल कुमार है, तो एससी एसटी सर्टिफिकेट अगर मैं अपना लगा रहा हूं, चाहे एससी का लगाऊं चाहे एसटी का लगाऊं, एक ही कोटा आप लगा सकते हो। तो मेरे पास जो सर्टिफिकेट होना चाहिए वो मेरे राहुल कुमार के नाम से ही होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए एससी सर्टिफिकेट के अंदर मेरा नाम राहुल शर्मा है और वैसे मेरा नाम राहुल कुमार है, या मेरा नाम है रोहित कुमार एससी कैटेगरी के अंदर, एससी सर्टिफिकेट के अंदर, और ओरिजिनली मेरा क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के अंदर नाम है राहुल। तो ऐसा मिसमैच वो एंटरटेन नहीं करेंगे। और जो कास्ट सर्टिफिकेट होगा, चाहे आप एससी का दे रहे हो चाहे आप एसटी का दे रहे हो, उन सब के लिए ये कॉमन इंस्ट्रक्शंस हैं, ये DU के ऑफिशियल ब्रोशर से उठाए हुए इंस्ट्रक्शंस हैं, प्लीज इनको ध्यान से नोट करना। क्या इंस्ट्रक्शन है, आपके पास नेम होना चाहिए, भाई कौन सी कास्ट और ट्राइब को आप बिलोंग कर रहे हो, कैंडिडेट एससी का है या एसटी का है, दोनों को कैटेगरी साथ में कभी नहीं लगती, सिर्फ एक कैटेगरी का स्टूडेंट हो सकता है। डिस्ट्रिक्ट और स्टेट और यूनियन टेरिटरी जहां पे आपकी प्लेस ऑफ रेजिडेंस है, मतलब कहां आप नॉर्मली रहते हो। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का schedule under which her caste tribe is approved as SC और एसटी। ये सर्टिफिकेट आपको बनवाना अनिवार्य है। अगर, अगर आपके पास सर्टिफिकेट ये नहीं होगा तो आपको एंटरटेन नहीं किया जाएगा और आपको General Category की तरह कंसिडर कर लिया जाएगा। अगर आपको इन कोटा का फायदा लेना है तो ये सर्टिफिकेट्स होने आपके पास बहुत ज्यादा जरूरी है। आगे मूव ऑन करते हैं। ये जो एससी एसटी का सर्टिफिकेट का फॉर्मेट होता है ना, वो मैं आपके पास यहां पे लेके आ गया हूं। कमेंट सेक्शन में लिंक है, एक पूरी पूरी पीडीएफ मैं आपके पास लेके आया हूं कि यार SC ST OBC NCL इन सब का फॉर्मेट दिखता कैसा है। ये फॉर्मेट CUET की एप्लीकेशन आईडी, जो CUET का ऑफिशियल ब्रोशर है, CUET के ब्रोशर में भी ये दिख जाएगा और इसकी मैं पीडीएफ आपको दूंगा तो पीडीएफ से आप प्रिंट आउट निकलवा लेना। अगर अभी ये सर्टिफिकेट्स आपके रेडी नहीं है, घबराओ मत, अभी भी टाइम है, इनको आप रेडी करवा सकते हो। आगे मूव ऑन करें। यहां पे बात होती है भाई किन से साइन करवाना है, ये Competent अथॉरिटी कौन है। तो एससी एससी एसटी, ये देखो एससी एसटी कैटेगरी के लिए कौन सी Competent अथॉरिटी है। Valid original SC ST caste certificate at the time of admission आपको प्रेजेंट करना है। Following are empowered to issue the requisite, कौन कौन साइन कर सकता है एससी एसटी सर्टिफिकेट पे, वो मैंने आपके पास छह पॉइंट्स यहां पे दे दिए हैं। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कर सकता है, एडिशनल डीएम कर सकता है, आपके पास यहाँ पे चीफ प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट कर सकता है, एडिशनल चीफ प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट कर सकता है, फिर आपके पास फर्स्ट क्लास स्टिपेंडरी मजिस्ट्रेट कर सकता है, डिप्यूटी कलेक्टर कर सकता है। ये सारे Competent अथॉरिटीज है। कोई बोलता है सर मैं इनसे नहीं साइन करवा पाया, आप बी वाले से साइन करवा लो। आप बी वाले से साइन नहीं करवा पाए, रेवेन्यू ऑफिसर से साइन करवा लो। Not below the rank of tehsildar, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार, आपके पास जो रेवेन्यू ऑफिसर है ना वो तहसीलदार से नीचे का नहीं होना चाहिए, ये आपको बात ध्यान रखनी है। अगर यहां से साइन नहीं हुआ, डी वाले से साइन करवा लो, डी वाले से साइन नहीं हुआ, ई वाले से साइन करवा लो। तो ये Competent अथॉरिटी की बात आपको जाननी इंपॉर्टेंट है, चाहे आप एससी एसटी कैटेगरी के हो चाहे OBC के हो। Competent अथॉरिटी जो आपके सर्टिफिकेट पे साइन करेगा, अगर आपका न्यू सर्टिफिकेट बन रहा है तो बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी। ये फॉर्मेट मैंने, अच्छा ये फॉर्मेट मैंने ऑलरेडी बता दिया है, किसी ने अगर अभी तक नहीं बनवाया तो इस फॉर्मेट में बनाना है। कमेंट सेक्शन में लिंक है, ये फॉर्मेट आप प्रिंट आउट निकलवा सकते हो इस पीडीएफ का, ताकि आप इस पर साइन करवा लो। जो जो डिटेल्स है इसमें आप अपने आप भर लेना, जिस भी Competent अथॉरिटी से साइन करवाने वाले हो वो भी आपकी डिटेल्स इसमें भर देंगी, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। फिर हम बात करते हैं OBC NCL की, बहुत बढ़िया। इसके अंदर दो बड़े बड़े क्लॉज हैं। अच्छा एससी एसटी का सर्टिफिकेट कब का इशू होना चाहिए, कोई प्रिस्क्राइब डेट नहीं है, कभी कभी इशू हो उससे फर्क नहीं पड़ता। बट ये बात OBC NCL और EWS Category के लिए अप्लाई नहीं होती। कैसे? OBC NCL के अंदर the certificate should be issued on और आफ्टर थर्टी फर्स्ट मार्च। ये जो यार रिक्वायरमेंट है कि आपका थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद का या थर्टी फर्स्ट मार्च को हुआ हो या थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 के बाद का सर्टिफिकेट, यही माना जाएगा। अदरवाइज आपका जो OBC NCL का सर्टिफिकेट है वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। सिमिलरली अगर आप OBC NCL अपना कैटेगरी लगा रहे हो, आपके पास इनकम सर्टिफिकेट होना भी जरूरी है। Income certificate must be issued after thirty first March as stipulated will be required. तो OBC NCL वालों आपको दो सर्टिफिकेट जुगाड़ने हैं भाई। सबसे पहले तो आपके पास ओरिजिनल आपका कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, दूसरा इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए। दोनों की आपके पास इकतीस मार्च 2023 के बाद वाला इशू होगा तो बेटर रहेगा, तभी एक्सेप्ट होगा। अदरवाइज आप बोलते हो, अब मेरे पास एक स्टूडेंट का मैसेज आया, सर मैंने तो फिफ्टीन मार्च को बनाया था OBC NCL, वो चल जाएगा DU में? मैं कह रहा हूं नहीं चलेगा। आप क्यों रिस्क ले रहे हो यार? आप अपने लाइफ के साथ एक लौता डिसीजन है आपका कॉलेज एडमिशन का, एक बार होती है ग्रेजुएशन लाइफ में आपकी, उसमें भी आप इतना बड़ा रिस्क लेने के लिए रेडी हो कि मैं लगा देता हूं, देखते हैं क्या होगा। रिजेक्ट हो गया तो वो हो सकता है DU आपको या DU का कोई भी कॉलेज आपको दोबारा मौका ना दे ये सर्टिफिकेट सबमिट करने का। तो इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखना। At the time of giving admission to the OBC candidate, college will ensure कि भाई OBC कैटेगरी में जो आप अप्लाई कर रहे हो वो सेंट्रल लिस्ट में आपका नाम आता है या नहीं आता। लिस्ट ऑफ OBC, अच्छा ये भी होना चाहिए भाई सेंट्रल लिस्ट कहां होती है, तो एक लिंक मैं आपके पास डाल रहा हूं, कमेंट सेक्शन में ये लिंक आपको मिल जाएगा, सारे रेलेवेंट लिंक्स मैं कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा, प्लीज उसको देख लेना एक बार। National commission for backward classes की एक पूरी लिस्ट होती है, इस लिस्ट के अंदर जाके आपको देखना है कि ये कैंडिडेट का नाम आ रहा है या नहीं आ रहा। तो आपका जो लिस्ट ऑफ ओबीसीज हैं, अगर आपका नाम इस लिस्ट के अंदर आएगा तभी आपको कंसिडर किया जाएगा, अदरवाइज कंसिडर नहीं किया जाएगा। The certificate must maintain non creamy layer. अच्छा, OBC NCL अलाउड होते हैं, OBC क्रीमी लेयर वाला या OBC नॉर्मल सर्टिफिकेट यहां पे अलाउ नहीं होता, या स्टेट गवर्नमेंट से OBC अगर आप हो वो एप्लीकेबल नहीं है। सेंट्रल लिस्ट में आपका नाम होना चाहिए और सिर्फ और सिर्फ नॉन क्रीमी लेयर ही एक्सेप्ट करे जाएंगे और कुछ एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। OBC की ये मैंडेटरी सिचुएशन है। आगे मूव ऑन करें, OBC कैटेगरी का पूरा का पूरा सर्टिफिकेट का फॉर्मेट अगर कोई आज बनवाना चाह रहा है, ये फॉर्मेट मैं आपके पास लेके आ गया हूं, कमेंट सेक्शन में लिंक है, इसको आप डाउनलोड करके प्रिंट आउट करके बनवा सकते हो। आगे मूव ऑन कर देते हैं। EWS, अच्छा EWS को क्या करना है, EWS certificate must be issued. आपको बस एक बात ध्यान रखनी है, 31 मार्च 2023 के बाद आपका यार ये जो सर्टिफिकेट है वो इशू होना चाहिए। इससे पहले का अगर आपके पास सर्टिफिकेट इशूड है तो वो एप्लीकेबल नहीं माना जाएगा। तो EWS कैटेगरी वालों Competent Issuing Authority से आपको साइन करवाने हैं और 31 मार्च के बाद वाला EWS सर्टिफिकेट आपके पास मिलेगा। अगर किसी ने नहीं बनवाया तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी फॉर्मेट कमेंट सेक्शन में डाल रखा है, प्लीज इस फॉर्मेट को प्रिंट आउट करवाना, इसी फॉर्मेट में EWS का सर्टिफिकेट बनवाना अगर अभी तक आपने नहीं बनवाया, 31 मार्च के बाद का आपके पास होना चाहिए। फिर अच्छा आपको यह भी बता देता हूं, सिर्फ OBC, NCL, SC, ST ये सब कैटेगरीज नहीं होती दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर कुछ एडिशनल सीट्स होती हैं जिसको बोलते हैं सुपर न्यूमररी सीट्स। ये क्या है? ये कुछ कैटेगरीज हैं जो DU एक्सेप्ट करता है, जैसे PWBD, CW कोटा जो चिल्ड्रन और विडो, विडोज ऑफ क्या होते हैं, widows of personnel of armed forces होते हैं, या person with benchmark disability, ECA quota, sports quota, Kashmiri migrant, PMSS, prime minister special scholarship scheme for Jammu Kashmir, Jammu Kashmir students को PMSS दी जाती है। SS nominated Sikkimese students, Sikkim के भी कुछ स्टूडेंट्स को SS स्कीम दी जाती है, SS कोटा होता है उनका। WQ वार्ड कोटा होता है, अगर कोई स्टूडेंट University of Delhi में उसके पेरेंट्स पढ़ा रहे हैं तो उसको वार्ड कोटा के अंदर थोड़ी सी स्पेशल प्रिविलेज मिलती है, उसके लिए कट ऑफ थोड़ी कम करी जाती है।
ओ क्यू मतलब ऑर्फन्स कोटा, अगर आप ऑर्फन हो मतलब अनाथ हो तो आपका भी अलग सा एक कोटा होता है। ये कोटा के बारे में मेजॉरिटी स्टूडेंट्स को पता नहीं होता, तो मैं आपको अभी बता रहा हूं ये कोटा एप्लीकेबल है DU के अंदर, इनको एक बार चेकआउट कर लेना। यहां पे जो सबसे ज्यादा मेन प्रॉब्लम आती है वो पीडब्ल्यूबीडी के फॉर्मेट में आती है, किस फॉर्मेट में आपका होना चाहिए सर्टिफिकेट, और CW Quota के अंदर आती है। तो इन दोनों चीजों को मैं कवर करने वाला हूं। पीडब्ल्यूबीडी के अंदर पहले CW Quota को देख लेते हैं। CW Quota के अंदर आपके पास ईसीसी सर्टिफिकेट होना जरूरी है। जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जितने भी एस्पिरेंट्स हैं, जिनके मम्मी पापा आर्म्ड पर्सोनल में हैं, आप CW Quota के थ्रू प्रायोरिटीज होती हैं, इसमें प्रायोरिटी के अंदर आप अप्लाई कर सकते हो, जिसके अंदर आपके पास ईसीसी एजुकेशनल कंसेशन सर्टिफिकेट होना जरूरी है, जो इनमें से किसी भी एक ने इशू किया हो, जैसे सेक्रेटरी केंद्रीय सैनिक बोर्ड ने इशू किया हो, या तो सिमिलरली सेक्रेटरी राज्य जिला सैनिक बोर्ड ने इशू किया हो, ऑफिसर इंचार्ज या रिकॉर्ड ऑफिस ने किया हो, फर्स्ट क्लास स्टाइपेंडरी स्टाइपेंडरी मजिस्ट्रेट ने किया हो, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने किया हो। इन पांच में से किसी भी अथॉरिटी ने अगर आपका ईसीसी सर्टिफिकेट जारी किया हुआ है, इशू करा हुआ है आपको, तो यस वो एप्लीकेबल है। CW Quota में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, आपका CW Quota आराम से लग जाएगा। नो अदर फॉर्मेट, देखो यार ये DU का ऑफिशियल ब्रोशर बोलता है, no other format will be permissible. Proofs of CW category in the form of ID card of parent और डिपेंडेंट, मेडिकल कार्ड, राशन कार्ड, ये सब एप्लीकेबल नहीं होंगे। कहीं आप बोलो देखो सर हम तो CW के हैं, पापा का ऑफिस आईडी देख लो, पापा का कार्ड देख लो, मेडिकल कार्ड देख लो, राशन कार्ड देख लो, मम्मी पापा का देख लो, ऐसा नहीं चलेगा। आपके पास ईसीसी सर्टिफिकेट होना CW Quota के अंदर काफी जरूरी है, इसके बिना कोई भी और फॉर्मेट में आपका सर्टिफिकेट एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। इन शॉर्ट प्रूफ है तो ईसीसी है और कुछ नहीं है। फिर लास्ट हम बात कर लेते हैं Disability Certificate. अगर आप PWBD persons with benchmark disability के एस्पिरेंट हो तो आपके पास भी मैं एक फॉर्मेट लेके आ गया हूं जिसमें आपकी बेंचमार्क डिसेबिलिटी क्या है, मतलब आप कितने डिसेबल हो, टेन परसेंट, फाइव परसेंट, इसकी एक परसेंटेज होती है जो मेडिकल कॉलेजेस या मेडिकल गवर्नमेंट आपके हॉस्पिटल्स आपको मेंशन करते हैं। ये वो सर्टिफिकेट है जो आपको साइन करवाना है, इस फॉर्मेट के अंदर आपको ये सर्टिफिकेट बनवाना है। इसका भी कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। मैं जितना हो सकता था सारा का सारा कवर करके आया हूं। General, OBC, NCL, EWS, CW, PWBD quota, जितने भी रिमेनिंग क्वेरीज है एक बार आप कमेंट करके जरूर बताना। कैसी लगी वीडियो एक बार कमेंट करके जरूर बताना। डॉक्यूमेंट्स में आपकी पूरी की पूरी वीडियो मैंने बना दी, हेल्प हो गया। आपकी जो भी रिमेनिंग डाउट्स है दिल्ली यूनिवर्सिटी एडमिशन से इन पर्टिकुलर, वो कमेंट करके बता दो, क्योंकि हमारा फिफ्टींथ मई तक आपको ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स इंटैक्ट रखने हैं, अपने पास जमा करके रखने हैं। वेट मत करना, अभी ये वीडियो देख के एकदम इन डॉक्यूमेंट्स को इकट्ठा करना स्टार्ट कर दो। फिर भी कोई डाउट है कमेंट कर लो, और मेरा व्हाट्सएप नंबर लिख लो यार, सारे बहुत इंपॉर्टेंट है ये व्हाट्सएप नंबर, ये लिख लो, अगर आपके स्टिल कोई डाउट्स रह जाते हैं तो मैं अपना पर्सनल व्हाट्सएप नंबर दे देता हूं आपको, उस व्हाट्सएप नंबर पे काफी हेल्प मिल जाएगी। क्या है व्हाट्सएप नंबर? Six three nine seven double six double two one two. फिर भी आपको यार एडमिशन से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, क्रैश कोर्स अगर आपको ज्वाइन करना है, असिस्टेंस चाहिए, प्रेफरेंस शीट भरवानी है, DU में काउंसलिंग में हेल्प चाहिए, तो मैं और मेरी पूरी टीम दिल्ली यूनिवर्सिटी के एस्पिरेंट्स को गाइड करते आ रहे हैं पिछले पांच साल से। पिछली बार CUET पहली बार हुआ था और हमारे कोचिंग से, हमारे इंस्टीट्यूट, हमारी मेहनत, इस यूट्यूब चैनल से दस हजार से ज्यादा बच्चे यार दिल्ली यूनिवर्सिटी पहुंचे थे। इस बार टारगेट है तीस हजार का। आपको क्या करना है, इस व्हाट्सएप नंबर पे हेलो भेजना है। कोई भी रिलेटेड डाउट हो आप एक बार कमेंट कर देना। जल्दी मिलते हैं। All the very best, take care everyone, all the best.